हे गाइस, देखो लगभग बाजार में अभी थोड़ी बहुत आपको गिरावट देखने को मिल रही है और बाजार में इस कदर आपको गिरावट देखने को मिल रहा है कि वो है एक धीरे धीरे स्लो मोशन गिरावट देखने को मिला। पिछले 20 से 25 दिन हो गए, लेकिन पिछले महीने से ये गिरावट कंटिन्यू है। आज निफ्टी का हाल भी बेहाल था, यहाँ पर केवल ऐसे कुछ ही स्टॉक थे जो लगभग पॉजिटिव में थे, बाकी सभी लॉस में थे। देखो आपके सामने, और वो भी ये जो दिख रहे हैं आपको जो पॉजिटिव में ये जो एट दिख रहा है, ये केवल लोगों को मतलब इसी तरीके से यहाँ पर मुझे लगता है कि यहाँ पर ये जो एट दिख रहा है ना, ये एक एक दो दो परसेंट वाले हैं, तो ये कुछ खास नहीं है। मैं आपको बोलूँगा एक दो परसेंट, एक दो परसेंट तो चलेगा चलेगा। और यहाँ तक कि ये तीन स्टॉक तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये लगभग हाफ परसेंट से भी कम भागे हैं, देख लो। तो मतलब ये है कि आज के डेट में निफ्टी में भी काफ़ी तगड़ी गिरावट देखने को मिली है और कुछ ऐसे स्टॉक्स हैं जिनमें इतनी बड़ी गिरावट हो सकती है कि जो आपका पोर्टफोलियो को पूरा लाल कर देगा, मतलब रेड कलर से मतलब कर देगा, और उसको रिकवर होने में मतलब आपको बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो कौन से कौन से ऐसे स्टॉक हैं जिनमें भारी गिरावट हो सकती है, तो आप एक बार देख लो। देखो मैं आपको बोलूँगा कि भाई गिरावट हो या चाहे जो, लेकिन एक बार आपको मतलब जो रिस्क है ना उसको भांप लेना चाहिए। लोग जब भी कोई काम करते हैं तो वो देखते हैं भाई प्रॉफिट कितना मिलेगा। कोई भी काम करो तो लोग यही पूछते हैं कि भाई प्रॉफिट कितना मिलेगा। मेरे हिसाब से आपको ये भी पूछना चाहिए साथ में ही, साथ में प्रॉफिट के साथ में कि भाई लॉस भी कितना होगा, है कि नहीं है। जब आपको पता चलेगा profit, profit is equal to loss, तब वहाँ मत जाओ, समझ लो। प्रॉफिट होने का संभावना ज़्यादा है, लॉस होने का संभावना कम है, तो वहाँ जाने में बेनिफिट है। जैसे तो सबसे पहला स्टॉक भेल। भेल अगर आप देखोगे तो इसका खेल थोड़ा अजीब ही है। लगभग पिछले एक साल में 130 परसेंट का रिटर्न दिया है, लेकिन अगर लंबे समय में देखते हो तो कोई भी अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है। पिछले अगर हम देखते हैं तो पिछले लगभग 2007 से, मतलब हम बोल सकते हैं 10-12 सालों से स्टॉक्स में केवल आपको लॉस ही लॉस देखने को मिला। और लगभग आजकल के डेट में ये जो आपको गिरावट देखने को मिल रही है, क्योंकि क्वार्टर रिजल्ट में कंपनी का रिजल्ट कुछ ठीक नहीं था, और आज इसका शेयर का प्राइस देखो sixty four, sixty five rupees पे चल रहा है। और यहाँ पर आईसीआईसीआई सिक्योरिटी ने बताया केवल छः घंटे पहले, वीडियो बनाते समय टाइम भी आप देख सकते हो, छः घंटे पहले सेल, सेल कॉल दिया गया है भारत, यहाँ पर देख सकते हो बी एच ई एल में, सही है। तो भारत हैवी इलेक्ट्रॉनिक्स में लगभग जो टारगेट दिया गया फोर्टी थ्री रुपीज़ का, अगर ये साठ रुपये से फोर्टी थ्री रुपीज़ आ गया, मतलब सिक्सटी फाइव रुपीज़ है ना, हाँ कितना है तो सिक्सटी फाइव रुपीज़ है। तो अगर ये फोर्टी रुपीज़ के आसपास आया तो बहुत बड़ा नुकसान होगा इन्वेस्टर्स का। और मैं आपको बोल दूं लॉस होना कोई बड़ी बात नहीं है, मैं तो बोलूँगा भाई मैं तो फिफ्टी परसेंट भी लॉस लेने के लिए तैयार हूँ, कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन मेरे पसंद की कंपनी होनी चाहिए, मुझे वो कंपनी समझ में आना चाहिए क्या सही है क्या गलत है। क्योंकि मैं आपको बोलूँगा ये ऐसा स्टॉक है जो गिर जाएगा लेकिन उठने का नाम नहीं लेगा। अभी देखोगे यहाँ पर इसके चार्ट पैटर्न में यही बताया जा रहा कि ये कई बार गिरावट हुई है। देखो यहाँ से यहाँ गिरा, फिर थोड़ा उठा, लेकिन फिर एक और नो लो बना दिया, इससे ये लो, इससे ये लो, इससे ये लो, मतलब ये लो एंड लो चलने वाला स्टॉक है। तो ऐसे स्टॉक पे भरोसा करना मुश्किल है। अगर हाई एंड हाई चलने वाले स्टॉक्स में अगर गिरावट होती है, हाँ वो एक्सेप्टेबल है, वहाँ एक्सेप्ट कर सकते हैं।
पिछले चार क्वार्टर से कंपनी को बहुत हेवी नुकसान हो रहा, बहुत ही हेवी नुकसान हो रहा। इसका Market कैप लाखों में हुआ करता था, अभी लगभग बीस तेईस हज़ार के करोड़ में आ चुका है। यहाँ पर अगर आप क्वार्टर रिजल्ट ही देखने की कोशिश करोगे तो कंपनी यहाँ पर देख सकते हो लगभग 200 करोड़, यहाँ पर देख सकते हैं पंद्रह सौ पंद्रह सौ करोड़, आठ सौ करोड़, पाँच सौ करोड़, दो सौ करोड़, हज़ार करोड़, चार सौ करोड़, यहाँ पर देख सकते हैं फोर्टी सिक्स करोड़। मतलब कंपनी पिछले एक सालों से, मतलब एक सालों से क्या, मतलब लॉस ही लॉस है। अब क्या बताऊँ। तो अगर आप ऐसी कंपनी में पैसा लगाना चाहते हो तो मैं आपको बोलूँगा थोड़ा सावधान हो जाइए बस। और दूसरा जो स्टॉक है वोडाफोन आइडिया। वोडाफोन आइडिया तो लगभग मैं आपको बोलूँगा ये काफ़ी वीक है। ये जो बैंक का एक्सपोजर है, कल जो खबर आई थी कि लगभग एसबीआई के साथ जो बातचीत कर रही थी, तो मैं आपको बोलूँगा कि वोडाफोन आइडिया आपको आप थोड़ा अनदेखा किया करो। अगर वोडाफोन आइडिया कहीं पे जाता है तो ये सिर झुका के जाता है। सिर झुका के मतलब कंपनी के पास पैसा है नहीं, और कहीं पर भी जाता है तो ये केवल यही कहने के लिए जाता है कि भाई मुझे तुम्हें इतने पैसे देने हैं, पाँच सौ रुपये देने हैं, थोड़ा मुझे पैसे कम कर दो, मैं आपको लगभग ढाई सौ रुपये ही दे पाऊँगा। अब सामने वाला भी बोलता है भाई ये क्या बोल रहे हो, इंटरेस्ट तो बताओ उसका, वो कौन देगा। और ऊपर से कंपनी बोलता है अगर ऐसा भी दो तो लगभग मुझे और टाइम दे दो, आपने बोला था दो साल के लिए, मुझे और चार साल का टाइम दे दो, टोटल छः साल का टाइम दे दो। मतलब सीधी सीधी बात है, वोडाफोन आइडिया कहीं से पैसा नहीं देने वाला। दो लाख करोड़ का तो डेट है, मैं आपको बताना चाहता हूँ। देखो वोडाफोन आइडिया को मैं खुद ही खरीद लेता, शेयर में मैं निवेश करता हूँ, सबको बताता भी, लेकिन दो लाख करोड़ का जो डेट है ना, कोई दिक्कत की बात नहीं, चलेगा, लेकिन ये डेट इतना ज़्यादा इंटरेस्ट क्रिएट कर रहा, इंटरेस्ट याद रखो अगर आप लोन लेते हो तो आपको इंटरेस्ट देना पड़ता है, तो इतना ज़्यादा इंटरेस्ट क्रिएट कर देना कि कंपनी के प्रॉफिट से कई गुना ज़्यादा है, कई गुना ज़्यादा है। अगर कंपनी के दो या पाँच साल को भी अगर मतलब दो साल के भी प्रॉफिट को मिला दिया जाए तो पता नहीं एक दो बार का इंटरेस्ट ही भर पाएगा सही तरीके से या फिर नहीं, ऐसा सिचुएशन है। तो मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि जो है सही है, लेकिन कंपनी के ऊपर डेट बहुत ज़्यादा है तो कंपनी पर हम भरोसा नहीं कर सकते। हाँ कभी-कभी आपको बीस परसेंट का सर्किट देखने को मिल सकता है, चलेगा चलेगा, लेकिन नहीं है। जो यस्टरडे जो खबर आई थी, मुझे नहीं लगता कि एसबीआई किसी तरीके से हेल्प करेगा या फिर कोई और बैंक मतलब हेल्प करने की कोशिश करेगी, क्योंकि बैंक का हालत अभी मैं आपको बोलूँगा कि बैंकों का हालत पहले से ख़राब है और वोडाफोन आइडिया जैसे स्टॉक्स बहुत सारे बैंकों की हालत ख़राब करने में लगे हुए हैं अभी भी। उसके बाद यहाँ पर बताया जा रहा है बर्जर पेंट का लगभग टारगेट रिड्यूस किया जा रहा, लगभग सेवन सेवेंटी नाइन का प्राइस अभी चल रहा होगा बाजार में, लेकिन यहाँ पर बताया जा रहा है सिक्स हंड्रेड सेवेंटी रुपीज़ के आसपास जा सकता है। आईसीआईसीआई सिक्योरिटी ने बताया इसका टारगेट को रिड्यूस कर दिया क्योंकि इसका जो प्रॉफिट है कुछ खास नहीं है, नॉर्मल है, एक दो परसेंट के आसपास गिरावट ही है, जिस वजह से। तो ऐसे स्टॉक तो अच्छे हैं लेकिन फिर भी शॉर्ट टर्म में आपको नुकसान दे सकते हैं, तो हमें बच के रहना चाहिए बस। उसके बाद देखो बॉश, ये कंपनी अच्छी है, बहुत अच्छी कंपनी है, लोगों के काफ़ी अच्छा रिटर्न भी दिया है। मदरसन सुमी की कॉम्पिटिटर है, ऑटो सेक्टर के लिए काम करती है ये जो कंपनी है, काफ़ी अच्छा कंपनी ने लगभग जो है डिविडेंड वगैरह भी दे रखा। अब देखो तो लंबे समय में ये स्टॉक लगभग काफ़ी ज़्यादा गिर चुका था। यहाँ पर देखो बड़ी गिरावट आ चुकी थी, है कि नहीं? और देखो जब भी स्टॉक्स में बड़ी गिरावट आती है ऊपर जाता है, फिर गिरावट आता है, फिर ऊपर जाता है, फिर गिरावट आया था, ऊपर गया था। तो यहाँ पर मुझे लगता है कि थोड़ा बहुत करेक्शन ये स्टॉक ढूंढ रहा है, थोड़ा बहुत करेक्शन, क्योंकि अपने हाई पे दौड़ रहा है ये स्टॉक। अगर आप देखोगे तो पिछले एक दो सालों से देखो, पिछले एक साल से ये स्टॉक ग्यारह हज़ार रुपये पे आ चुका था। ग्यारह हज़ार रुपये से यहाँ पर स्टॉक देखो तो अठारह हज़ार रुपये के आसपास आ चुका है। तो काफ़ी बड़ी रिकवरी देखने को मिली है। और ये देखो, ये ये चार्ट पैटर्न है, टेक्निकल अगर आप देखोगे तो चार्ट पैटर्न है। तो आर एस I को भी अगर आप यहाँ पर देखोगे तो आर एस I में ये स्टॉक थोड़ा हाई दिखने को मिलेगा आपको, हाई दिखने को। तो ये स्टॉक थोड़ा बहुत नीचे आ सकता है यहाँ पर, जो कि लगभग आपको बताया जा रहा है तेरह हज़ार रुपये के आसपास, अठारह हज़ार रुपये से। तो अगर नीचे गया तो नीचे में एक अच्छा खासा पोजीशन माना जाएगा खरीदने के लिए। यहाँ पर देख सकते हैं सेल करने के लिए आपको बताया गया है। अब उसके बाद देखो O N G C, O N G C stock अच्छा है, लेकिन मैं आपको बोलूँगा इसमें वीकनेस बहुत ज़्यादा, मतलब उतनी ज़्यादा मजबूती नहीं रही ओ एन जी सी में जितना पहले था। आप देखोगे तो पहले कुछ अलग ही था ये स्टॉक, मतलब जाना जाता था, लोग खरीदते थे ना, मतलब बेधड़क खरीदते थे बिना किसी डाउट का। अब स्टॉक्स में थोड़ी बहुत वीकनेस है, कंपनी को काफ़ी पहले से नुकसान हो रहा और बिजनेस भी काफ़ी अच्छा नहीं चला, जिसकी वजह से तो मुझे लगता है कि टेम्पररी आपको लॉस हो सकता है। पूछो क्योंकि स्टॉक अभी लगभग थोड़े हाई पे ट्रेड हो रहा है, इस वजह से मुझे लगता है कि थोड़ा बहुत ऐसे स्टॉक्स पे आ, ये करना चाहिए, कॉपरेट करना चाहिए, थोड़ा पीछे हटके रहना चाहिए। निफ्टी में गिरावट की वजह चार वजह थी। मैंने आपको मॉर्निंग मॉर्निंग में भी मैंने आपको बता दिया था कि बाजार में आज वीकनेस देखने को मिलेगी और चार पॉइंट था। पहला अमेरिका में गिरावट है, दूसरी चीज़ वहाँ पर इन्फ्लेशन बढ़ता जा रहा है, तीसरा बॉन्ड यील्ड भी बढ़ता जा रहा है, और चौथा आप देख रहे हो डॉलर किस तरीके से मतलब गोल्ड वोल्ड ये सारी चीज़ें जो है मतलब थोड़ी महंगाई पे दिख रही है। और इसी सारी चीज़ के कारण जो है बाज़ार में थोड़ी बहुत वीकनेस बनी हुई है। और भारत के लिए सबसे बड़ी परेशानी जो मैं आपको बोलूँगा कि सरकार बहुत ज़्यादा ध्यान दे रही है। अब सरकार मैं आपको बोलूँगा एक्टिव में आ चुकी है। एक्टिव इस वजह से क्योंकि भारत में कोल की बहुत ज़्यादा शॉर्टेज देखने को मिली। हालांकि ये चीज़ें पब्लिक को नहीं बताई जा रही है ओपनली, लेकिन अगर आप देखोगे तो कोल की इतनी ज़्यादा शॉर्टेज हो चुकी है, इतनी ज़्यादा कि बहुत सारी कंपनी मतलब अपना प्रोडक्शन रुकने की कगार पे आ चुकी है। अगर बताओ आपकी कंपनी है, अगर उसका प्रोडक्शन रोक दिया जाए तो कितना नुकसान हो सकता है, है कि नहीं? बाजार में गिरावट देखने को मिलेगा। तो कोल को देखो, इसीलिए मैं आपको बोलता हूँ कि वक्त रहते ही बदल जाओ, नहीं तो जिस दिन वक्त ने आपको बदल दिया बहुत तकलीफ होगा, बहुत ही ज़्यादा, याद रखो। इसलिए पहले देखो, अभी मैं आपको बोलूँगा, ये आपको पता होगा, आपको पता होगा एलन मस्क, ये एक चेहरा नहीं एक भविष्य है। जब लगभग टू थाउजेंड टेन की बात है, टू थाउजेंड दो हज़ार दस की बात है, जब 2010 में एलन मस्क ने बोला कि भाई मैं इलेक्ट्रिक कार बनाऊंगा, इलेक्ट्रिक कार बनाऊंगा, और जितने इलेक्ट्रिक कार बनाने वाली कंपनी थी उनको जो है अक्वायर किया गया था एलन मस्क की तरफ से, क्योंकि इलेक्ट्रिक कार पर कोई नहीं ध्यान देता था। सभी लोग सोचते थे भाई गाड़ी में पेट्रोल डलवा हवाई जहाज़ बन जाएगा, है कि नहीं? सभी लोग यही सोचते थे कि पेट्रोल है, डीजल है, इलेक्ट्रिक कौन। इलेक्ट्रिक जब, जब एलन मस्क ने ये अनाउंसमेंट दिया, मतलब बताया इलेक्ट्रिक कार के बारे में, लोगों को समझाया, तो लोगों बोल, लोगों का मानना था कि इलेक्ट्रिक कार तो मतलब रिमोट कंट्रोल कार हो गई जो मैं अपने बच्चे को खरीद के देता हूँ, मतलब किसी जब मतलब कोई फेस्टिवल में मेला उला लगता है ना, फेयर लगता है ना, तो अपने बच्चे को मैं खरीद के देता हूँ दो सौ रुपये का, आ, क्या बोलते हैं, बैटरी वाला, उसी को बोलते हैं इलेक्ट्रिक कार। अब बैटरी से तो चल रही है ना, तो लोगों को लगता था वो, तो लोग मजाक उड़ाते थे। अगर आप चाहो तो इंटरनेट पे आप जाके सर्च भी मार सकते हो, ऐसा था। लेकिन आज के डेट में मैं आपको बताना चाहता हूँ कि नंबर वन और रिचेस्ट पर्सन यही है, क्योंकि मैं आपको बोलूँगा कि अगर आप लोगों को सही चीज़ समझाओगे तो एलन मस्क ने वक्त, वक्त रहते ही समझ लिया और वक्त से पहले ही बदल गया। नहीं तो वक्त अगर आज समझा देता तो एलन मस्क का शेयर बहुत ज़्यादा नीचे गिर चुका होता, टेस्ला का शेयर, और काफ़ी ज़्यादा नुकसान में भी होता। तो इसलिए बोलता हूँ कोई ऐसी चीज़ होती है जो टाइम पे करना अच्छा होता है स्टॉक मार्केट में। चलो कोई बात नहीं है, देखो गिरावट अभी थोड़ी बहुत कंटिन्यू रह सकती है, लेकिन दिक्कत वाली बात नहीं है। मैं आपको बोलूँगा कि बाय ऑन डिप करें, अच्छे वाले स्टॉक्स में बाय ऑन डिप करें। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो। यहाँ पर यहाँ पर आप N S C, B S C, mutual fund कुछ भी खरीद सकते हो, कोई टेंशन की बात नहीं है। जो चार्जेस वगैरह रहेंगे बहुत छोटे रहेंगे। Demat account free, delivery charges free, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगेगा, वो भी इंट्राडे में, जो हर जगह देखने को मिलेगा। देखो एंजल वेंजल वन बन चुका है, नंबर वन स्टॉक ब्रोकरेज देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप और आपका पैसा दोनों सेफ है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाके अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।